सब्सक्राइब दोस्तों आप सभी लोगों को फिर से हमारे यूटूब चैनल में स्वागत है एक नए वीडियो की साथ जो मैं आप सभी लोगों को एक नए इनफॉर्मेशन देता रहता हूं तो आज हम आप सभी लोगों को बताने वाले हैं कि यूपी स्कालर्शिप यूप कब से होगी तो यही आज हम आप सभी लोगों को बतानेवाले हैं कि ना Unthor Highschool का जो इंटर और फश्टियर इंटर या बीए बीए सी बिकाउब जो भी आप पोस्ट मैट्रिक या पोस्ट मैट्रिक अधर देन जो भी आप क्वैलिफिकेशन तो उसका इस काल सी पाप कैसे भर पाएंगे तो वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए हम च लते हैं अपने वीडियो की और 9th और High School का Regitation काईसे करेंगे या B.A. B.C. का Regitation कैसे करेंगे ठीक है या फश्टियर जो भी पोस्ट मैट्रिक अधर देन या प्ट्री मैट्रिक का Regitation कैसे करेंग और उसको लॉगइन कैसे करेंगे, लॉगइन करके फार्म कैसे भरेंगे, और फार्म भर करके, अगर कोई मालिया 5build earlier में था, पिछले वर्स उसने online करवाया था, उसका इस वर्स कैसे फार्म अपलाई होगा, उसका removal होगा, तो किस परकार से होगा, तो यही कुछ बहुत सारी information है जो मैं आप सब लोगों को share करने वाला हूँ तो चलिए हम चलते हैं अपने वीडियो की अगर आप हमाए यूट्यूब चैनल में नए हैं तो प्लीज यार पहले यूट्यूब चैनल को subscribe कर दे और वीडियो को like कर दे तो सबसे पहले हम chrome open करेंगे मतलब google chrome तो उस पे up scholarship की website open करेंगे search करेंगे तो ये आपको सबसे पहले वाले link पे click करके इस website पे पहुंझाना ये up scholarship का optional website है जहाँ पे इस प्रकार का कुछ आपको dashboard देखने को मिलेगा यहाँ पे आपको देख पा रहे हैं समस चात्र चाता है जिरहोंने अभी तक अपने bank खाते में आधार सीडिंग नहीं करवाई है तो वो आधार सीडिंग आवसी करवा ले तभी उनका पैसा आएगा आने था उनका scholar ship का पैसा नहीं आ पाएगा आधार सीडिंग मतलब dbt and npci linking करवाना बहुत ही जरूर है तो student पे जाके registration पे जब आप click करेंगे तो यहाँ पे आप st st journal category के यहाँ पे registration कर सकते हैं फ्रेस, pre-matric, post-matric और यहाँ पे आप far ovc category के registration कर सकते हैं pre-matric, post-matric, post-matric, other than pre-matric, pre-matric, 9th to 10th और post-matric, post-matric, intermediate, 11 और 12 और post-matric, other than intermediate, बीए, BSC, विकावम, विकावम, जो करते हैं उनके लिए हैं और यहाँ पे अलप संख्यक कल्लियाण विभाग वाले जो आते हैं उनके इसमें करेंगे ठीक है तो हमारा है OBC या SC के तो यहाँपे registration पे कल्प करके यहाँपे आपको अपना जिला स्थान का नाम और यहाँपे वर गया जात ही और यहाँपे धर्मा आपको करने के बाद आपको यहां पे सिंप्ली छात्रा का नाम डालना होगा चात्र और उसके बाद आपको मुवाइल नंबर देना होगा स्वाने में देख पासवर्ड बनाना होगा यही कुछ सिंपल सी डिटील भर करके आपको जनेट ओटीपी पर किलिख करना हो जैसे ही अब जनेट ओटीपी पर किलिक करेंगे तो कुछ इस परकार एंड प्रोसीड रजीटेशन पर हम जब किलिक करेंगे तो आगे यहां पर जब आप समीट पर किलिक कर देंगे तो आपका रजीटेशन हो जाएगा और रजीटेशन नमबर बिल जाएगा ठीक है तो अपना रजीटेशन नमबर और पासवर्ड याद रखना है ठीक है उसके नंबर डालना है और अपना password जो आपने password बनाया था वह password डाल करके और ये नीचे दिया capture डालके submit करके आपको form भरना है आगे form कैसे खुलेगा मैं अभी आपको बताने वाला हूं तो वह form कैसे भी है वो data बर्थ डालने और आपको अमना password डालना अगर दोस्तों आपका password याद नहीं है तो नीचे आपको एक forget password का option दे रखा होता है उस बेख किलिक करके आप password को forget भी कर सकते हैं ठीक है आगर पासवर्ट फॉर्गेट करना नहीं आता है तो उसके लिए मैंने वीडियो बना रखी है ठीक है डिस्क्रिप्टिन में जा करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं नीचे फॉर्गेट पासवर्ट तो यहां पर हमने सिंप्ली डीटेल डाल के भर ली है और सब्मिट करेंगे तो कुछ इस प्रकार से 2023 एंड 24 का फार्म खुल रहा है तो यहां पर वहुत ही इस वर्ष सिंपल फार्म है आपको यहां पर आधान नमबर वगेरा डाल करके कैप्चा डाल करके वेरिफाई कर लेना है आधान नमबर ठीक होम पे जाएंगे और सिंपली बहुत ही आसान तरीका दे रखा है अपकी मोबाइल भी सत्यापन है तो अपकी मतलब आधार कार्ड पे मोबाइल नमबर वही लगा होना चाहिए और NPCI सत्यापन है तो NPCI अपकी मोबाइल नमबर सकते हैं बहुत ही आसानी तरीके यहां पर चेक करेंट स्टेटर पर आप जब किलिक करेंगे तो यहां पर आपको आपका पिछले वर्स का विवर्ण दिखायेगा कि इनका स्कालर्शिप पिछले वर्स आया था या नहीं आया तो यहां पर एक साथ चरण है रजिटेशन हो चुका है अप्लिकेशन फाम अपलोड डाकॉमेंट्स इंकम कास्ट और आधारत हो केंटिंग अप्लिकेशन लोग और रिशीव हार्ड कोपी एट इनिस्टिट्यूट यहां पर हम इनको कर देंगे लोगाउट